तो आजकल आपने काफी सारे ऐसे प्लेयर्स और यूट्यूबर्स को देखा होगा PUBG BGMI के, जो कि यार एक ही स्प्रे में 100 से 300 मीटर के बंदे को एक बार में नॉकडाउन कर देते हैं, और वो भी यार Zero Recoil स्प्रे के साथ में। तो आखिर ये इतना स्मूथ स्प्रे कैसे मार पाते हैं? तो देखो यार, क्लोज रेंज फाइट हो या फिर लॉन्ग रेंज फाइट हो, सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट होती है सेंसिटिविटी सेटिंग। और काफी लोग क्या करते हैं, कोई प्लेयर काफी अच्छा खेल रहा होता है तो उसकी सेंसिटिविटी कॉपी कर लेते हैं, फिर उससे कोड मांग लेते हैं। तो ऐसा आपको बिल्कुल नहीं करना है। अगर आप ऐसा करोगे तो आपका लॉन्ग स्प्रे तो बेकार जाएगा ही, साथ में आप क्लोज रेंज फाइट भी हार जाओगे गाइस। तो ध्यान से सुनो, तो आपको किसी और की सेंसी को कॉपी नहीं करना चाहिए, बल्कि खुद की सेंसी निकालनी चाहिए, बिकॉज हर किसी का डिवाइस बिल्कुल अलग होता है, मसल्स मेमोरी और होल्डिंग स्टाइल बिल्कुल अलग होता है। ऐसे में अगर आप किसी की सेंसी कॉपी करोगे तो आपके डिवाइस में वो सुइटेबल नहीं रहेगी और आपका गेम प्ले पूरा खराब हो जाएगा पहले से भी ज्यादा। तो ऐसे में गाइस आपको एक ही चीज करनी है, आपको खुद को अपनी सेंसी बनानी है। कैसे बनानी है ये मैं आपको बताऊंगा, कोई भी फालतू की टिप्स आपको नहीं देने वाला, स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा कैसे आपकी सेंसी को इंप्रूव करना है। तो सबसे पहले सेंसी को समझते गाइस, एक होती है लेंस सेंसिटिविटी जिसे हम फिंगर से कंट्रोल करते हैं, एक होती है जायरोस्कोप सेंसिटिविटी जिसे हम मोबाइल को टिल्ट करके कंट्रोल करते हैं। लेंस सेंसिटिविटी के अंदर यहाँ पर कैमरा सेंसिटिविटी आती है और एक एडीएस सेंसिटिविटी आती है। जायरोस्कोप के अंदर भी यहाँ पर जायरोस्कोप कैमरा सेंसिटिविटी और जायरोस्कोप एडीएस सेंसिटिविटी आती है। तो अगर आप सेंसिटिविटी को फिंगर से कंट्रोल करते हो तो आपको यहाँ पर लेंस सेंसिटिविटी को सेट करना पड़ेगा। उसके लिए जायरोस्कोप को मैं ऑफ कर देता हूँ, बाद में जायरोस्कोप का भी बताऊंगा कैसे मास्टर करना है। तो सबसे पहले लेंस के अंदर कैमरा सेंसिटिविटी और उसके अंदर भी टीपीपी नो स्कोप की सेंसिटिविटी को अगर मैं जीरो कर देता हूं तो देखो यहाँ पर मेरा कैमरा बिल्कुल भी मूव नहीं हो रहा है, फिंगर बहुत ज्यादा ड्रैग करना पड़ा है। वहीं पर अगर ये सेंसिटिविटी मैं पूरी 300 कर देता हूं तो देखो जरा सा फिंगर ड्रैग करने पर भाई पूरा कैमरा मूव हो जा रहा है, इधर उधर हिल रहा है। तो इसको टीपीपी नो स्कोप सेंसिटिविटी बोलते हैं। ये वाली सेंसिटिविटी काम आती है क्लोज रेंज में और टारगेट को शिफ्ट करने में। तो अब आपको एक गन लेनी है और यहाँ पर सिर्फ एक्सटेंडेड मैग लगाना है, कोई भी अटैचमेंट नहीं लगाना है। और टीपीपी नो स्कोप की जो आपकी सेंसिटिविटी है उसको एक बार आपको हंड्रेड पे कर देना है। उसके बाद ट्रेनिंग ग्राउंड के अंदर आपको चार टारगेट दिखते होंगे, तो इनके बीच में आपको एक मार्क लगाना है और इस मार्क से आप लगभग 15 मीटर दूर चले जाना है। तो गाइस ये जो डिस्टेंस होता है ये होता है क्लोज रेंज फाइट के लिए। अब गाइस ये जो टारगेट्स आपको दिख रहे हैं इनके हेड पर आपको एम रखना है, ठीक है। अब आपको टारगेट बाय टारगेट अपने एम को शिफ्ट करना है बिना फायर करे, बिकॉज अभी हम यहाँ पर कैमरा सेंसिटिविटी को सीख रहे हैं, ठीक है। अब मान लो कि आपको जो एम है वो टारगेट से थोड़ा सा पीछे रह जा रहा है, तो आपको सेंसिटिविटी ओपन करनी है और टीटीपी नो स्कोप को प्लस पांच कर देना है और फिर से यहाँ पर प्रैक्टिस करनी है। तो इस प्रैक्टिस में आपको अपनी मसल मेमोरी भी थोड़ी बैठानी पड़ेगी, ठीक है। अब मान लो कि आपका टारगेट से एम थोड़ा सा आगे चले जा रहा है, तो आपको टीटीपी नो स्कोप की सेंसिटिविटी को माइनस पांच कर देना है और फिर से आपको प्रैक्टिस करके देखना कि आपका एम जो है परफेक्ट हुआ या फिर नहीं। अब बात करते हैं यहाँ पर रेड डॉट की या फिर अदर स्कोप्स की। तो इसके लिए आपको यहाँ पर 25 मीटर दूर चले जाना है। तो रेड डॉट की सेंसिटिविटी आपको एक बार 50 पे रखनी है और फिर से एम करना है टारगेट पर और थोड़ा सा मूव करना है। अब देखो यहाँ पर पीछे रह गया थोड़ा सा स्कोप, तो मैं यहाँ पर सेंसिटिविटी प्लस पांच कर दूंगा, ठीक है, रेड डॉट की।
अब यहाँ पर फिर से ट्राई करते हैं तो यहाँ पर एम काफ़ी हद तक परफेक्ट हो चुका है। मान लो कि आपका जो एम है वो टारगेट से थोड़ा आगे निकल जा रहा है तो आपको यहाँ पर रेड डॉट की सेंसिटिविटी को माइनस फाइव करनी है, ठीक है? और एक एक करके जितने भी स्कोप है ना सभी के अंदर इस सेंसिटिविटी अप्लाई करनी है एक एक करके। ओके गाइस अब आती है यहाँ पर एडीएस सेंसिटिविटी ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट अगर आप स्प्रे कर रहे हो तो सबसे ज़्यादा यूज़ यही आने वाली है। मान लो कि मैं यहाँ पर एडीएस सेंसिटिविटी को बिल्कुल ज़ीरो करता हूँ तो फायर करते वक्त मैं कैमरा को बिल्कुल मूव नहीं कर पा रहा। वहीं पर अगर मैं थ्री कर देता हूँ इसी सेंसिटिविटी को तो मेरा जो कैमरा है फायर करते टाइम भाई कंट्रोल से बाहर हो चुका है। तो गाइस जो एडीएस की सेंसिटिविटी होती है ना वो मोस्टली स्कोप ओपन करते टाइम यूज़ होती है स्प्रे वगैरह में, ठीक है? तो हम यहाँ पर रेड डॉट की सेंसिटिविटी फिफ्टी कर देते हैं। अब आपको टारगेट के ऊपर एम करके फायर करना है। अगर आपका एम ऊपर जा रहा है तो आपको यहाँ पर इस सेंसिटिविटी के अंदर प्लस फाइव कर देना है। उसके बाद आपको फिर से प्रैक्टिस करनी है, लेकिन फिर भी अगर आपका एम और ऊपर जा रहा है तो आपको फिर से प्लस फाइव कर देना है एडीएस सेंसिटिविटी के अंदर। और एक चीज़ का ध्यान रखना, जिस स्कोप की आप प्रैक्टिस कर रहे हो ना, उसी की सेंसिटिविटी को इंक्रीज करना। अब देखो यहाँ पर रेड डॉट का एम काफ़ी ज़्यादा परफेक्ट हो चुका है, ठीक है। अब मान लो कि टारगेट से फायर करते टाइम आपका जो एम है नीचे चले जा रहा है तो गाइज़ आपको एडीएस सेंसिटिविटी को माइनस फाइव कर देना है और एडीएस सेंसिटिविटी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है तो आपको यहाँ पर प्लस वन टू या फिर माइनस वन टू भी करना है। अगर आपका एम ऊपर जा रहा है तो प्लस करना है, नीचे जा रहा है तो माइनस करना है। और ये सारी सेंसिटिविटी को आपको सारे स्कोप में एक एक करके अप्लाई भी करनी है गाइस इस बात का ध्यान रखना, सारे स्कोप अलग अलग होते हैं थ्री एक्स फोर एक्स वगैरह में। ओके गाइस अब आती है जायरोस्कोप सेंसिटिविटी तो जायरोस्कोप को आपको हमेशा ऑलवेज ऑन रखना है स्कोप ऑन करके कोई फ़ायदा नहीं है gyroscope camera sensitivity TTP no scope में आपको ढाई सेंसिटिविटी रखनी है।
तो और
अब आपको टारगेट बाय टारगेट अपना फ़ोन को टिल्ट करना है गाइस ना कि अपना फिंगर को ड्रैग करना है। इस बात का ध्यान रखना मोबाइल को ही टिल्ट करना। अब मान लो कि आपका टारगेट से एम थोड़ा पीछे रह जा रहा है तो यहाँ पर आपको प्लस टेन या फिर फिफ्टीन करना है। पाँच नहीं करना है, प्लस टेन या फिर फिफ्टीन। और उसके बाद भी अगर आपका एम पीछे रह जाना है तो आपको और प्लस करना है, टेन या फिर फिफ्टीन। अब मान लो कि आपका जो टारगेट है उससे एम थोड़ा सा आगे निकल जा रहा है मोबाइल टिल्ट करते टाइम, तो गाइज़ अब आपको अपनी सेंसिटिविटी को माइनस टेन या फिर फिफ्टीन करना पड़ेगा। फिर आपको धीरे धीरे करके प्रैक्टिस करनी है, उसके बाद फास्ट हो जाना है। इस तरह से आप अपना एम शिफ्ट कर सकते हो जायरोस्कोप में भी। और ये वाली सेंसिटिविटी सारे स्कोप में अप्लाई करनी, जितना बड़ा स्कोप होगा ना उतना ही दूर आपको जाना है और प्रैक्टिस करनी है। ओके, अब जायरोस्कोप में कैमरा सेंसिटिविटी रेड डॉट के ऊपर ट्राई करते हैं तो इसी तरह से आपको टारगेट को एम करना है, ठीक है। अगर आपका एम टारगेट से पीछे रह जा रहा है तो आपको प्लस फिफ्टीन या फिर टेन करना है, और अगर आपका एम टारगेट से आगे चला जा रहा है तो आपको माइनस टेन या फिर फिफ्टीन करना है। और सारे स्कोप के अंदर ये सेंसिटिविटी एक एक करके अप्लाई करनी है। ओके, बात करते हैं जायरोस्कोप एडीएस सेंसिटिविटी की। तो ये वाली जो एडीएस सेंसिटिविटी है डिसेबल रहती है, तो इसको एनेबल कर देना सबसे पहले, और नीचे आपको जायरोस्कोप एडीएस सेंसिटिविटी दिख जाएगी। तो इसको मैं आपको एक बार जीरो करके दिखाता हूँ। तो फायर करते टाइम यहाँ पर देखो मोबाइल पूरा टिल्ट कर दिया मैंने, लेकिन एम बिल्कुल नहीं हिल रहा है। वहीं पर अगर मैं इसको 400 कर देता हूं तो मोबाइल जरा सा टिल्ट करने पर, वही फायरिंग करने पर देखो एम कितना ज्यादा हिल रहा है। तो गाइस फायर करते टाइम जो एम हिलता है ना उसको एडीएस बोलते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर TPP no scope ADS setting आपको 250 पे रखना है, ठीक है।
और यहाँ पर अभी टीपीपी नो स्कोप की बात नहीं करेंगे, हम रेड डॉट पे चलते हैं सीधा, क्योंकि जो एडीएस सेंसिटिविटी होती है वो ज्यादातर स्कोप ऑन करने पर काम आती है। तो गाइस नॉर्मल टीपीपी तो आप इजीली कंट्रोल कर ही लोगे। तो ये देखो अभी मैं एडीएस को यहाँ पर कंट्रोल कर रहा हूँ जायरोस्कोप से, लेकिन फिर भी एम ऊपर जा रहा है, तो आपको यहाँ पर प्लस फिफ्टीन या फिर टेन कर देना है, ठीक है। रेड डॉट वाला जो भी स्कोप आपने ओपन किया उसकी सेंसिटिविटी को प्लस फिफ्टीन या फिर टेन करना है। और ऐसा करने से गाइज आपको बहुत ज्यादा इंप्रूवमेंट देखने को मिलेगी आपकी सेंसिटिविटी के अंदर, आप खुद अप्लाई करोगे तो, ठीक है। अब मान लो कि आपका जो एम है वो थोड़ा नीचे चला जा रहा है एडीएस का, ठीक है, तो आपको जायरोस्कोप में रेड डॉट की जो सेंसिटिविटी है वो माइनस कर देनी फिफ्टीन या फिर टेन। तो एडीएस में क्या होता है कि गाइस एम ऊपर जा रहा है तो प्लस करना होता है और नीचे जा रहा हो तो माइनस करना होता है, ये होता है फंडा इसका, ठीक है। अब देखो एम कितना ज्यादा परफेक्ट हो चुका है। तो इस तरीके से गाइस आप अपने खुद की सेंसिटिविटी फाइंड कर सकते हो। और ये सेंसिटिविटी की बेसिक सेटिंग मैंने आपको बताई थी, एडवांस सेटिंग अगर आपको देखनी है तो गाइस बताना मुझे कमेंट के अंदर। और वैसे तो गाइस यहाँ पर किसी भी प्लेयर की जो सेंसिटिविटी है वो आपको कॉपी नहीं करनी, लेकिन फिर भी अगर आप मेरी सेंसिटिविटी कॉपी करना चाहते हो तो गाइस आपके सामने है। बाकी मैं आपको रिकमेंड नहीं करूंगा कि भाई ये वाली सेंसिटिविटी को आप अप्लाई करो, आप खुद की सेंसिटिविटी फाइंड करो, वो ज्यादा बढ़िया रहेगा। अगर आपको Sensitivity Code चाहिए तो आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगा, डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक डाल दिया है, जाकर देख लेना वहां से। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में यार, तब तक के लिए बाय।